Three year return 46%, five year return 32%, again three year return 40%, again four month return 37% and the last one three year return 22%। ये जितने सारे smallcase आप देख रहे हो ये सारे momentum based smallcase portfolios है जो आज के डेट में काफी डिमांड में है। मोमेंटम मींस पॉजिटिविटी, बट ये जितने सारे smallcase है, मोमेंटम बेस्ड smallcase है, ये मोमेंटम बेस्ड इन्वेस्टमेंट स्ट्रेटेजी को फॉलो करता है। दैट मींस मार्केट जब बुल रन होता है, मैं अगर आसान भाषा में आपको समझाऊं, एज ए रिटेल इन्वेस्टर आप इतना ही समझो, मार्केट में जब बुल रन होता है, मार्केट जब तेजी से आगे भागता है, ये सिचुएशन, ये सिनेरियो में मोमेंटम बेस्ड जो इन्वेस्टमेंट स्ट्रेटेजी है वो अच्छा रिटर्न जनरेट कर सकता है एंड करता भी है। तो आज का वीडियो में हम जो डिस्कस करने जा रहे हैं that is alpha prime smallcase which is managed by Wright Research. बहुत ही न्यू smallcase है एंड ओनली 4 मंथ कंप्लीट हुआ है smallcase प्लेटफॉर्म में, and it also has gain popularity within 4 months and has generated more than 37% return in last 4 months. So let's deep dive into this smallcase. Anyway, सीधा चलिए देखते हैं रिटर्न क्या दिया है। देखो ये इक्विटी स्मॉल कैप के साथ कंपेयर किया जाता है, इसका मतलब है इसमें जितने सारे स्टॉक्स होगा ये मैक्सिमम इन्वेस्टमेंट होगा स्मॉल कैप कंपनीज में। मैं आपको दिखाऊंगा। एनीवे लास्ट 1 मंथ का रिटर्न देख रहे हो यहाँ पे small cap equity small cap से ये थोड़ी सी अच्छा कमा के दिया है। इक्विटी स्मॉल कैप इंडेक्स में अगर आपको 102 रुपए होता है आपका 100 रुपीज, तो यहाँ पे आपको 107 रुपए मिल रहा है। अगर आप पूरा मैक्सिमम में आप देखेंगे तो यहाँ पे स्मॉल कैप इंडेक्स से आपको 21 रुपीज प्रॉफिट मिलता है 100 रुपीज के ऊपर, बट यहाँ पे आपको 37 रुपीज मिल रहा है। इसका मतलब अच्छा ही है, इंडेक्स को बीट किया है, अच्छा रिटर्न कमा के दिया है। इसमें ज्यादा देखने का कुछ है ही नहीं क्योंकि ये 4 मंथ ही ओनली हुआ है। एनीवे ओवरऑल रिटर्न दिखा रहा है 37%। अब आप सभी को पता होगा मार्केट अभी अप ट्रेंड में है, कभी 20,000 क्रॉस कर गया था, अभी थोड़ा सा नीचे आया है और 1906,000 या 700 में ऐसे कुछ आसपास जुड़ रहा है। एनीवे ये स्टॉक एंड वेट्स में अब चलते हैं। आप देख सकते हो यहाँ पे दिया है, मैं आपको ज्यादा क्या बताऊं। यहाँ पे आपकी लार्ज कैप में ओनली 9%, मिड कैप में आपका 6% है, स्मॉल कैप में 85%, 84% यहाँ पे इन्वेस्टमेंट है। एनीवे यहाँ पे आप देख सकते हो मेन चीज है ये वीकली रीबैलेंस, ये सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट चीज है। अब रीबैलेंस वीकली मतलब ये फ्रीक्वेंट रीबैलेंस होता है, क्योंकि इसी हिसाब से तो ये दिखा रहा है कि हाई फ्रीक्वेंसी, यहाँ पे कुछ लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट स्ट्रेटेजी यहाँ पे ऐसा फॉलो नहीं होता है, अभी तक तो नहीं है। क्योंकि अगर मान लो कुछ स्टॉक्स आप परचेज किए हो, आप एलोकेट करके रखे हो अपने पोर्टफोलियो में, आप एक हफ्ते के अंदर आप रीबैलेंस कर रहे हो, फिर आप अगर ले, दे, देख रहे हो कि नहीं कुछ परफॉर्म नहीं करा, भगा दो इसे, कुछ नया ले लो, तो फिर ये लॉन्ग टर्म स्ट्रेटेजी कहाँ हो गया। बट हो सकता है कुछ स्टॉक इसे लॉन्ग टर्म में भी ये कीप करके रखे, रख रहा भी होगा। तो ये आप मान के चलो वीकली रीबैलेंस मतलब यहाँ पे थोड़ा ट्रांजैक्शन कॉस्ट ज्यादा हो सकता है, देखेंगे डिटेल्स में। तो ये एक अच्छी चीज है क्योंकि आपको वीकली रीबैलेंस होता है।
अगर हम टाइमलाइन देखें यहाँ पे, ये चीज मेन चीज है, अगर आप इसको डिटेल्स में एनालिसिस करते हो, थोड़ी सी स्लो हो रहा है पता नहीं, या आप देख सकते हो। नेक्स्ट रिव्यू होगा ये आपकी अक्टूबर 16 में, बट उससे पहले हुआ था अक्टूबर 9 में, जो नो चेंजेस, यानी कोई स्टॉक्स को यहाँ पे खरीदा गया नहीं, बेचा गया नहीं। बट उससे पहले जो अक्टूबर 3 को हुआ था, यहाँ पे दो कंस्टिट्यूशन की क्लोज किया था, यानी दो स्टॉक्स को हटा गया था, दो स्टॉक्स को यहाँ पे परचेज किया गया है। उससे पहले भी जो हुआ था यानी सितंबर 25 में, यहाँ पे भी कोई चेंजेस नहीं है, बट उससे पहले यानी 12 रिबैलेंस हो चुका है। तो यहाँ पे अगर आप डाउनलोड करोगे तो पूरा आपको मिल जाएगा। एनीवे यहाँ पे मुझे नहीं लगता है कि ज्यादा कुछ चेंज होती है। एनीवे अगर एक दो भी चेंज होते हैं तो चेंज होते ही है ना। एनीवे आप रीबैलेंस वीकली होता है तो ये मान के चलो काफी रिस्क, ये हाई रिस्क पोर्टफोलियो है, तो आप अगर रिस्क टेकर हो, रिस्क ले सकते हो, then think for this small case. Otherwise इससे भी और भी अलग smallcase है जो आप देख सकते हो। अगर मोमेंटम बेस्ड में इन्वेस्टमेंट करनी चाहती हो तो इसका भी और भी smallcase है, मोमेंटम बेस्ड smallcase है, वहां पे आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हो। बट ये काफी रिस्की है एंड काफी न्यू है, मुझे तो ये पर्सनली बहुत पसंद आ रहा है। अगर आप रिस्क लेना ही है तो क्यों ना हम इसी में ट्राई करें। एनीवे यहाँ पे आपकी देखना पड़ेगा यहाँ पे फाइनेंशियल रेशियोज। अब देखो फाइनेंशियल रेशियोज मैं जैसे आपको टेक्निकल चीज बताता हूँ कि एग्जैक्टली ओवर वैल्यूड स्टॉक है या फिर अंडर वैल्यूड स्टॉक है या value based growth based investing, यहाँ पे नहीं तो मोमेंटम बेस्ड इन्वेस्टमेंट स्ट्रेटजी आप मेरे स्क्रीन में देख सकते हो। पी रेशियो यहाँ पे 24.76 दिखा रहा है, वेयरएज आपकी इक्विटी स्मॉल कैप में आपको 28.30 होता है। इसका मतलब ये अंडर वैल्यूड स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करता है। अभी तक तो ये दिखा रहा है, क्या पता आगे जाके क्या हो जाएगा, तो ये कोई मतलब ही नहीं बनता। एनीवे ये ज्यादा ओवर वैल्यूड स्टॉक में अभी तक तो इन्वेस्टमेंट नहीं किया है, यानी जो पोटेंशियलिटी रखता हो, जो स्टॉक्स थोड़ी सी तेजी से भाग सकता है, भाग रहा हो और थोड़ा सही वैल्यू में मिल रहा हो, ऐसे ही कंपनियां, ऐसे स्टॉक्स में ये इन्वेस्टमेंट किया है। आप ये टेक्निकल चीज को समझो, ये ज्यादा कुछ इंपैक्ट नहीं होने वाला। और ये जो smallcase है, मैं आपको सीधा सीधा बता दूं, मैं एडवोकेट करता हूं कि आप कोई भी इन्वेस्टमेंट स्ट्रेटेजी फॉलो करो या फिर म्यूचुअल फंड में इन्वेस्टमेंट करो, smallcase में इन्वेस्टमेंट करो, आप एसआईपी करते रहते हो। लेकिन ये वाली smallcase में एसआईपी कुछ काम का नहीं है, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। ये मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है, जितना मैंने मोमेंटम बेस्ड इन्वेस्टमेंट में इन्वेस्टमेंट किया है, ये मेरा पर्सनल ओपिनियन है, maybe I am wrong, but मुझे लगता है कि यहाँ पे कोई एसआईपी काम का नहीं है। आप इसमें अगर पैसा है पुअर करते जाओ, यानी पैसा इन्वेस्ट करते जाओ और आप गेम खेलो इसमें। अगर आपको पैसा, जैसे मान लो कि आपके पास 5 लाख रुपए है, तो आप 2-3 लाख इसमें इन्वेस्टमेंट कर दो, बाकी 1-2 लाख रखो, मार्केट का थोड़ी सी ट्रेंड देख के यहाँ पे डाल दो, और आप एक साथ भी डाल सकते हो तो डाल दो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ऐसे ही रिबैलेंस होती रहती है। एनीवे यहाँ पे आप देख सकते हो मिनिमम इन्वेस्टमेंट अमाउंट आज के डेट में 36,818 रुपीज चाहिए जब ये स्टॉक मार्केट ओपन होगी, और वहां पे हो सकता है 200-300 करोड़ रुपए होता रहेगा। और यहाँ पे अगर आप प्लान बेनिफिट्स में देखते हैं कि ऑब्वियसली ये एक पेड smallcase है, और पेड smallcase है तो आपको सब्सक्रिप्शन फीस देनी होगी, तो आप सब्सक्रिप्शन फीस देख सकते हो 6 मंथ का 3600 रुपीज, 3 मंथ्स का 2000 रुपीज। आप 3 मंथ्स का लेकर देख सकते हो। अगर आपको गेम खेलनी हो, इन्वेस्टमेंट करनी हो रिस्क लेके, तो 6 मंथ ही ले लो ना, थोड़ी बहुत आपको अच्छा मिल जाएगा। क्योंकि अगर आप 3 मंथ्स वाले लेते हो तो आपको 4000 रुपये होता है आपका 6 मंथ में, अगर आप 6 मंथ वाले ले लेते हो तो ऐसे ही 400 रुपये आपको कम मिल जाएगा। तो इसमें ज्यादा कुछ बोलने का है नहीं, आप ले रहे हो तो थोड़ी सी लॉन्ग टर्म के लिए ले, ले सकते हो। अगर आप नहीं चाहते हो कि भाई कैसे परफॉर्म करें क्योंकि 4 महीना ही हुआ है, तो चलो आप 3 मंथ ही ले लो, आप देख सकते हो यहाँ पे।
एनीवे, यहाँ पे इसे ना मैनेज कौन करता है, क्योंकि भाई देखो जो म्यूचुअल फंड हो, smallcase हो, ये आपके हाथ के तो बात है नहीं, तो ये सारे कंट्रोल आप एक फंड्स मैनेजर के हाथ में डाल रहे हो। इसका मतलब आप मार्केट में बेट नहीं कर रहे हो, वो मैनेजर के ऊपर बेट कर रहे हो। अगर मैनेजर एफिशिएंट नहीं होगा तो आपका पैसा जीरो भी हो सकता है। एनीवे, चलिए देखते हैं कि इसका मैनेजिंग कौन करता है। जैसे मैंने आपको कहा कि ये आपकी wright research मैनेज करता है। Wright research के बारे में क्या बताऊं, इसके मतलब ये जो मिस्टी, मिस सोनम श्रीवास्तव है, इनके पास 10 साल से भी ज्यादा एक्सपीरियंस है। एंड अगर आप, अ, इनके बारे में ज्यादा आप जानना चाहते हो तो लिंक्डइन में इसके साथ, इनके साथ जोड़ सकते हो। और ये आपकी, अ, मोर देन 10 इयर्स एक्सपीरियंस है और ये एक आई I T N भी है। काफी अच्छे अच्छे smallcase में मैनेज करते हैं। अगर आप देख सकते हो मेरे स्क्रीन पे यहाँ पे आप देख सकते हो, मैंने यहाँ पे ऑलमोस्ट 6 smallcase को ये मैनेज कर रहे हैं। राइट मोमेंटम जो काफी पॉपुलर है, मैं भी यहाँ पे इन्वेस्टमेंट कर रहा हूँ भाई, बहुत ही अच्छा smallcase है। बैलेंस मल्टीबैगर smallcase है, राइट स्मॉल कैप है, Alpha prime जो मैं अभी बता रहा हूँ जिसके बारे में। अब देखो किसी का रिटर्न ना 30% से कम नहीं है। अब देखो राइट मोमेंटम का 46%, ये वाले 32%, ये देख सकते हो। बट मैं एक चीज बताऊं, पर्सनल मेरा ओपिनियन है कि जो स्मॉल, जो smallcase न्यू आती है किसी मैनेजर के ओर से, वो लोग चाहते हैं कि उसे काफी ज्यादा अच्छे से मैनेज करे ताकि अच्छा रिटर्न कमा के दे और लोग इसमें सब्सक्रिप्शन करें। आफ्टर ऑल पैसा कमाने की ही बात है। तो यहाँ पे अगर अच्छा परफॉर्म कर ही रहा है तो हम इसमें थोड़ी बहुत चांस ले सकते हैं। तो आप ये जितने सारा smallcase देख रहे हो ये अच्छा परफॉर्म कर ही रहा है, तो नो डाउट मेरे तो इनके ऊपर भरोसे है कि ये अच्छा रिटर्न कमा के दे सकता है ये वाली smallcase. एनीवे, अभी चलिए देखते हैं कि कॉस्ट एडजस्टमेंट रिटर्न यहाँ पे क्या है। देखो अगर आप 1 लाख रुपए 4 मंथ्स पहले, नहीं जैसे ये 4 महीने ही हुआ है, आप देख सकते हो यहाँ पे, तो 4 मंथ्स पहले अगर आप इसमें इन्वेस्टमेंट करते तो आपका जो सब्सक्रिप्शन फीस होता ऑलमोस्ट 2229। तो मैं ये इस अमाउंट को 3600 कर देता हूँ, क्योंकि ऑलरेडी आप 6 मंथ वाले अगर आप सब्सक्रिप्शन लिए होगे तब जाके आपको ये दिखाई देगा, क्योंकि ये 4 मंथ्स कंप्लीट हो चुका है। तो मैं मैक्सिमम यहाँ पे क्लिक किया हूँ। तो यहाँ पे आप ट्रांजैक्शन फीस देखो थोड़ी सी ज्यादा है, क्योंकि भाई 6 महीने में, 6 महीने तो हुआ ही नहीं, 4 महीने में इतने लग चुके हैं। इसका मतलब है जब ये रीबैलेंस होती है ना तो फ्रीक्वेंटली स्टॉक्स परचेज सेल्स ये होती रहती है, और अब जब स्टॉक परचेज सेल होती रहेगी तो आपकी जो डिलीवरी ट्रेडिंग होती है यहाँ पे, तो डिलीवरी में क्या होता है, आपकी ब्रोकरेज चार्जेस, यहाँ पे आपका ट्रांजैक्शन चार्जेस, जो आपकी गवर्नमेंट टैक्सेशन वगैरह होता है, ये थोड़ी सी हाई होती है इंट्राडे से। एनीवे आपका खर्चा इतना आ ही जाता है, यानी 1 लाख के ऊपर आपका three thousand four hundred five hundred fifty nine, यानी साढ़े तीन हजार रुपये, थ्री थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपये आपका एक्स्ट्रा खर्चा हो रहा है। मान के चलो और एक डेढ़ हजार आपने एक्स्ट्रा ऐड कर दो, क्योंकि 3600 यहाँ पे आपका सब्सक्रिप्शन फीस दिख नहीं रहा, 4 मंथ का ही एब्सोल्यूट कैलकुलेट करके दिखा रहा है। तो मान के चलो 4000 रुपये यहाँ पे इन्वेस्टमेंट ज्यादा होता, तो 1,04,000 में आपका अभी यहाँ पे अभी तक रिटर्न कितना होता, 37% जैसे यहाँ पे दिखा रहा है, यहाँ पे एग्जैक्टली 31% दिखा रहा है। मार्केट जिस दिन में ये आप एंट्री कर रहे हैं, यानी मैं जैसे ही मैक्स में क्लिक कर रहा हूँ, ये एग्जैक्टली कब ले रहा है उसी हिसाब से कैलकुलेशन कर रहा है। तो अभी तक ये दिखा रहा है thirty one point eight zero percent return and आपको प्रॉफिट होता है ना थर्टी टू थाउजेंड। मान के चलो एक महीने पहले हम देखते हैं कि देखिए ये तो वीकली रिबैलेंस होता है, कितना प्रॉफिट देख रहा है, तो एक महीने में ये three point eight zero percent कमा के दे चुका है ऑलरेडी। तब देखो कि बोलोगे यार एक लाख रुपए इन्वेस्टमेंट करके अगर चार महीने पहले करते तो ये रिटर्न कमा के देता, एक महीने में तो ज्यादा कुछ है नहीं। मैं यहाँ पे क्यों ये चीज को दोबारा बोला आपको, अब देखो मैं सिंपली इसमें एडिट करता हूँ। मैंने जैसे कहा कि आपको अगर आप फोर थाउजेंड रुपीज यहाँ पे दे रहे हो सिक्स मंथ में, यानी ईयरली आप एट थाउजेंड रुपीज दे रहे हो, और एट थाउजेंड रुपीज दे रहे हो मतलब आप सब्सक्रिप्शन फी को ऐसा करो कि यार टू परसेंट के अंदर रखो एक्सपेंस को, सो दैट आपकी ये प्रॉफिट ज्यादा होगी। तो आपको चार लाख रुपए एटलीस्ट चाहिए इसमें खेलने के लिए। ऐसा नहीं कि मैंडेटरी है, बट अगर आप तीन चार लाख यहाँ पे इन्वेस्टमेंट करते हो, मैं यहाँ पे ना चार लाख कर देता हूँ, और ये फिक्स तो है ही ब्रोकरेज टाइप, अप्लाई चेंजेस कर देता हूँ। अब देखो क्या आता है यहाँ पे मजा। अब देखो मैं वन मंथ पहले अगर चार लाख रुपए इसमें गेम खेलता, इन्वेस्टमेंट कर देता, तो आज के डेट में आपका सब्सक्रिप्शन फीस होता सिक्स हंड्रेड, इसे आप दो हजार रुपए ले चलो क्योंकि आपको देना ही पड़ेगा, तो टू थाउजेंड ये आपका हो गया एट हंड्रेड सिक्सटी एट, तो थ्री थाउजेंड मान के चलो, तो चार लाख रुपए, चार लाख तीन हजार रुपए यहाँ पे देना होता, तो आपका प्रॉफिट हो रहा है कितना सेवनटीन थाउजेंड। चार हजार माइनस कर दी, दो हजार माइनस कर दीजिए क्योंकि ऑलरेडी ये कैलकुलेशन हो गया है। तो आप मान के चलो आपको फोर परसेंट यहाँ पे रिटर्न दिख रहा है वन मंथ पहले। अगर आप सेम चार महीने पहले इन्वेस्टमेंट करते और इसी चार लाख रुपए आपका हो जाता वन लाख फोर्टी थाउजेंड, यानी आपको thirty four point six six percent return दे रहा है। तो यहाँ पे जो रिटर्न शो करता है ना, यहाँ पे जो थर्टी सेवन परसेंट है, ये थोड़ा सा डिफरेंस होता है, एक दो परसेंट तीन परसेंट, आप चलो मान के चलो प्लस माइनस फाइव परसेंट होती रहती है। तो ये चीज आप ध्यान में रखो। और जब भी आप कोई भी smallcase, चाहे मैं भी खुद क्यों ना रिव्यू करूं, आप एक बार जाके कॉस्ट एडजस्टमेंट रिटर्न देखो और ऐसे आप कैलकुलेशन करो। और पर्टिकुलरली ये smallcase में मेरा पर्सनल ओपिनियन ये है कि आप इसमें एक डेढ़ लाख रुपए लेके मत आओ। अगर आपकी इन्वेस्टमेंट करनी है, रिस्क तो आप ले ही रहे हो, ये वाले smallcase ऐसे हाई वोलेटाइल है और बहुत ही ज्यादा रिस्कफुल है, तो यहाँ पे अगर आप रिस्क ले सकते हो, ले रहे हो, देन तीन चार लाख जो भी है इसमें पैसा इन्वेस्ट करते जाओ और गेम खेलो। अगर आपकी <laughs> नसीब सही रहेगा और ये आपका पोर्टफोलियो अच्छा ग्रो होगा एंड आपको पैसा अच्छा इनकम करके देगा। अगर आप इन्वेस्ट कर रहे हो तो एक डिस्क्लेमर यहाँ पे मैं ऐड कर रहा हूँ, अगर मार्केट में डाउनफॉल होता है तो ये आपको अच्छे से डाउनफॉल करके भी देगा, मतलब आपका पोर्टफोलियो नेगेटिव में जा सकता है, तो ये आप मान के चलिए। तो मेरा ये सलाह ये नहीं है कि आप इसमें इन्वेस्टमेंट करो भाई, आप पहले अपना रिसर्च कर लो कितना रिस्क ले सकते हो, फिर यहाँ पे आओ और ये वाले smallcase में आप इन्वेस्ट कर सकते हो। और अगेन इन्वेस्ट कर ही रहे हो तो जितना ज्यादा हो सके इन्वेस्टमेंट करो, थोड़ी बहुत हाथ में आप टॉन्स रखो। मान लो आपके पास पांच लाख रुपए है तो आप तीन साढ़े तीन लाख यहाँ पे इन्वेस्टमेंट कर दो और देखो क्या होता है मार्केट में। देख रहे हो मार्केट में थोड़ी सी अप ट्रेंड हुआ, डाल दो पैसा। ऐसे ही मंथली रिबैलेंस तो होता नहीं है, वीकली रिबैलेंस होता है, तो ये आपको अच्छा एक स्ट्रेटेजी हो सकता है। और जब आपका मन भर जाए, प्रॉफिट अच्छा हुआ तो कंप्लीट एग्जिट कर जाइए, प्रॉफिट हुआ रख दीजिए। मान लो आप सिक्स मंथ वाले सब्सक्रिप्शन ले लिए, दो तीन महीना इसमें इन्वेस्टमेंट करके रखा, अच्छा प्रॉफिट आप देख रहे हो, एग्जिट कर जाओ, पैसा आपने प्रॉफिट कमा लिया, वहां पे आपको short term capital gain tax लगेगा, एनीवे प्रॉफिट तो आप कमा लिए। उसके बाद आप बोलोगे मैं जब एग्जिट कर ही जाऊंगा कि आप दोबारा मैं इन्वेस्टमेंट नहीं कर पाऊंगा, नहीं कर पाओगे, क्योंकि मान लो आपने 6 मंथ सब्सक्रिप्शन लिए हो, 3 मंथ में आप एग्जिट कर गए, बाकी 3 मंथ आपके पास है, तो आप ये इन्वेस्टमेंट कर सकते हो। ये मैं खुद भी ऐसा इन्वेस्टमेंट किया है, काम करता है। तो एनीवे ये मेरा अपना स्ट्रेटजी है, आप अपना स्ट्रेटजी देखो और यहाँ पे इन्वेस्टमेंट कर सकते हो। होप आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मिल गई होगी एंड आपको समझ में आ गया होगा कि आप कैसे यहाँ पे इन्वेस्टमेंट कर सकते हो। सो फ्रेंड्स, अगर आपको और भी smallcase के बारे में जानना है तो आप मेरे चैनल में आके वीडियो देख सकते हो। बहुत smallcase के बारे में मैंने वीडियो बनाया है, बहुत सारे smallcase कूपन कोड भी प्रोवाइड करते हैं, आपको स्टार्टिंग करने में आसानी होगी। आप मेरे वीडियो डिस्क्रिप्शन देख सकते हो, आपकी जो smallcase का जो कूपन कोड है आपको मिल जाएगा, आप वो smallcase भी देख सकते हो। बट ये smallcase थोड़ी सी न्यू है, आप अगर इन्वेस्टमेंट करने आ रहे हो, अगेन I am saying, अगर आप high risk taker हो देन ये smallcase आपके लिए इन्वेस्टमेंट करने के लिए है, आप इसमें इन्वेस्टमेंट कर सकते हो। Again it's not my recommendation, आप अपना रिस्क प्रोफाइलिंग कीजिए, डिटेल्स में एनालिसिस कीजिए, देन आप यहाँ पे इन्वेस्टमेंट कीजिए। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लग रहा हो लाइक करके बताइए, अगर आप चैनल पे न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, सो दैट मैं ऐसे ही जब वीडियो बना के लाऊंगा तो आपके पास ये इन्फॉर्मेशन यानी नोटिफिकेशन पहुंचता रहेगा। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, थैंक्स फॉर वॉचिंग।